दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर market Ki information पर लेकर आ गया हूँ के लिए शानदार वीडियो। और यहाँ पर आपको सेंसेक्स के अंदर में जो है बढ़त देखने को मिली, लेकिन आपको जो पोर्टफोलियो है वो डाउन देखने को मिला आपको। और ऐसा मैंने आपको पहले बता दिया था कि अगस्त जो है ना वो आपके फेवर में बिल्कुल भी नहीं रहेगा। ठीक है, अब बात करते हैं सितंबर की, और सितंबर लगने वाला है वो है मंडे से जो हमारा जो ट्रेडिंग डे आएगा वो सितंबर में लग जाएगा। और यहाँ पर सितंबर के अंदर में जो है कायस लगा रहे हैं कि हमारे पोर्टफोलियो के अंदर में जो है आपको गेन दिखेगा। अब यहाँ पर दो चार शेयर ऐसे हैं जिसके अंदर में काफ़ी अच्छा गेन आया, लेकिन बहुत सारे शेयर ऐसे हैं जिसके अंदर में डाउनफॉल आया, जिसके अंदर में काफ़ी लोग अटके हुए हैं। nbcc है, गार्डन रीच शिप बिल्डर है, या फिर कोचिन शिपयार्ड है, या फिर हेल है, या फिर आर वी एन एल था, या फिर I A R F C था। तो इन सब के बारे में आपको एक बार छोटा मोटा सा एक जो है ओवरव्यू दे देता हूँ। उसके अलावा बात करेंगे Paytm के बारे में भी, और बारे में बात करेंगे एक ऐसे हिडन शेयर के लिए जो कि फार्मा का स्टॉक है और उसने वन इस टू वन का बोनस इशू और वन इस टू फाइव का स्टॉक स्प्लिट दिया हुआ है। थंबनेल के पहले शेयर के बारे में बात करते हैं। यहाँ पर आपको 12% का जो है जंप देखने को मिला, और मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि वो शेयर है जो पैसा डबल करके देगा। तो 280 से अगर आप देखें तो 624 यहाँ पर पैसा मैंने डबल ऑलरेडी करवा दिया। तो जो लोग यूट्यूब को देख रहे हैं वो लोग भी, और जिन्हों को मैंने बाय करवाया पेड ग्रुप के अंदर में 280 और 300 के ऊपर में या 320 के ऊपर तक में भी जो बाय करवाया है, वहाँ से पैसा सीधा सीधा डबल हो गया। अब लेकिन मैंने कहा था कि जो लोग ग्यारह सौ रुपये पर अटके हैं और जो इक्कीस सौ रुपये पर अटके हैं ना, वो लोग यहाँ पर बाय कर ले तो इक्कीस सौ रुपये वाले ग्यारह सौ पे एग्जिट ले लेंगे, और जो बेसिकली ग्यारह सौ रुपये वाले जो लोग हैं वो लगभग लगभग आठ सौ से नौ सौ रुपये के बीच में एग्जिट ले लेंगे। क्या Paytm अभी भी खरीद सकते हैं? तो Paytm को खरीदने के लिए थोड़ा सा और इंतज़ार करें, तब तक उसका जो, आ, जो उसका बैलेंस शीट है और नेक्स्ट जो क्वार्टर रिजल्ट है वो आ जाए। ये वो लोगों के लिए था जो लोग फंसे हुए हैं फिलहाल के लिए। आगे चलते हैं nbcc, और nbcc के अंदर में आपको गिरावट देखने को मिली। हालाँकि इसको काफ़ी अच्छी जो न्यूज़ है इसके अंदर में आपको आती हुई देखने को मिली। आप न्यूज़ देखेंगे तो यहाँ पर जो है कंपनी का जो शेयर है वो रिकॉर्ड हाई चला गया था, और रिकॉर्ड हाई क्यों गया था वो भी बोनस इशू जो कि होने वाला है आपको कल के दिन में जो है इकतीस तारीख लग जाएगी, और कल के दिन में आपको पता चलेगा क्या बोनस इशू आने वाला है। उसकी वजह से इसने दो सौ नौ रुपये के आसपास तक का जो है हाई मारा था, और आज शेयर 185 तक गया और उसके अंदर में गिरावट आ गई। लेकिन ये गिरावट जो है इसके अंदर में आपको जो है करना है बाय, क्योंकि आपको पता है कि इसके अंदर में जो है बोनस इशू की न्यूज़ है। इसी के अंदर में जो है आपको एनबीएफसी जो है करके एक कंपनी है वो बेसिकली hudco के अंदर में एक न्यूज़ आई है, और इसके अंदर में न्यूज़ आई कि भैया पंद्रह हज़ार करोड़ का जो है ना इसके पास प्लान है अभी। तो न्यूज़ के ऊपर में चले तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है कि जनरेट करना चाहती है पंद्रह हज़ार crore from the Amrapali. Supreme court ने जो है वो भी बेसिकली क्लियर किया है इस रास्ते को।
तो अगला शेयर जो hudco का था तो उसके अंदर ही मैंने आपको बता दिया कि भैया उसकी एनबीएफसी के बनने का जो है ना, उसके अंदर में ऑलरेडी आ चुका है। यहाँ पर देखिए एनबीएफसी आईएफसी का जो है बेसिकली उसको आरबीआई ने ओके सर्टिफिकेट दे दिया है। तो यहाँ से इन शेयर के अंदर में, हर डिप के अंदर में आपको जो है बाय करना है। और मैंने ऑलरेडी बोल रखा है कि बाय ऑन डिप जो होता है वो यही होता है कि आपके शेयर को आप जब एवरेज करते हैं। अब जो लोग Cochin shipyard, garden reach ship builders, इन सब के अंदर में फंसे हुए हैं, मैं आपको बता देता हूँ। इनका सबका जो है एक महीने का पहले अगर आप देखेंगे जाके या छः महीने पहले का जो एक चार्ट देखेंगे तो इनका सबका एक हाई था। अब देखिए यहाँ पर 2800 का हाई मारा कोचिन शिपयार्ड ने और अभी अट्ठारह सौ रुपये पर आ गया। इसका मतलब गिरावट आपको देखने को मिली है। फिलहाल कितनी गिरावट देखने को मिली है अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कम से कम पैंतीस छत्तीस परसेंट की गिरावट जो है ना वो आपके टॉप से देखने को फिलहाल आपको मिल रही है फिलहाल के लिए, ठीक है। तो इस वजह से क्या हो रहा है कि मार्केट के अंदर में थोड़ा सा बवाल है, हज़ार रुपये पर शेयर जो है यहाँ पर ये गिर चुका है। अगर मैं बात करता हूँ grse की, तो यहाँ पर अगर मैं एक महीने के चार्ट पर लेकर चलूँ या छः महीने के चार्ट पर लेकर चलूँ तो इसका हाई भी जो है यहाँ पर अट्ठाईस सौ रुपये के आसपास में था, जो कि कहाँ पर आ गया, सेम अट्ठारह सौ रुपये के आसपास में आ गया। और सेम कितना करेक्शन है, सेम करेक्शन आ रहा है भैया चौंतीस चौंतीस परसेंट का जो है करेक्शन है और हज़ार रुपये का जो है वैल्यू वाइज करेक्शन है। तो क्या आपको इन शेयर्स को खरीदना चाहिए, क्या आपको इस लेवल पर शेयर को बाय करना चाहिए? तो लगातार पाँच दिन से अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर कंसोलिडेशन देखने को मिल रहा है। तो ये जो कंसोलिडेशन है ना, यही आपका जो है बाइंग लेवल है बेसिकली। यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कहाँ पर आपको जो है एग्जैक्टली बाय करना है और कहाँ पर आपको जो है फिलहाल सेल करना है। तो एक महीने के चार्ट के ऊपर मैं लेकर चलता हूँ आपको, और आपका जो एसएल है वो आपका एसएल है सत्रह पचास का यहाँ पर दोनों के अंदर मैं बता रहा हूँ। और आपका जो बाइंग लेवल है, जो बाइंग लेवल आना चाहिए फिलहाल के लिए, वो बाइंग लेवल आएगा आपका अट्ठारह सौ साठ रुपये के प्लस में आपका बाइंग लेवल आ जाएगा और सत्रह सौ पचास का आपका एसएल लग जाएगा। ये तो हो गया थोड़े से अच्छे लोगों के लिए। और जो शॉर्ट टर्म के अंदर में फिलहाल अभी बाय करना चाहते हैं उनके लिए जो है बेसिकली अट्ठारह सौ पचास का जो है बाइंग प्राइस यहाँ पर दे रखा है। और उसके अलावा एक और बाइंग प्राइस मैं आपको बताता हूँ जो कि है सेम लेवल पर आप जो है बाय कर सकते हैं अट्ठारह सौ रुपये से प्लस लेवल पर। अगर ये मंडे को प्लस पर खुलता है, अगर ये मंडे को माइनस में खुलता है अट्ठारह सौ से नीचे पर, तो आप अट्ठारह सौ से प्लस आने का इसका वेट करेंगे। बात कर लेते हैं एक ऐसे शेयर की जहां पर आपको 200 करोड़ की, अब बात करें तो उस फार्मा के शेयर की जहां कंपनी का मार्केट कैप अगर आप देखें 200 करोड़ का, स्टॉक का पी जो है थोड़ा सा हाई देखने को मिल रहा है। बुक वैल्यू 40 है, शेयर का प्राइसिंग जो है वो 204 हाई मार के आया था, 118 का लो है और एक पे भी मिल रहा है और यहाँ पर देखेंगे फेस वैल्यू दस है, इसका मतलब स्टॉक स्प्लिट आपको वन इस टू टेन भी देखने को मिल सकता है। कहाँ पर आपका इसका बाइंग जो है वो बनता है, वो बनता था डेढ़ सौ रुपये के आसपास का, जहाँ पर बाइंग बनता था। अभी शेयर थोड़ा सा ऊपर है और यहाँ पर अगर मैं नेट प्रॉफिट्स वगैरह की बात करूँ तो ईयरली नेट प्रॉफिट पे चलता हूँ सीधा सीधा लेकर और वो क्या कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि भैया कंपनी तो पॉजिटिव अर्न कर रही है, लेकिन बीच बीच के अंदर कंपनी के अंदर में थोड़ा बहुत दिक्कत आ रही है। यहाँ पर रिजर्व जो है कंपनी ने बढ़ा लिए हैं और कंपनी की जो बोरोइंग्स थी 25 करोड़ के आसपास की वो 13 करोड़ हो गई। इसका मतलब क्या है कि कंपनी अपनी बैलेंस शीट में सुधार कर रही है, अपनी बोरोइंग्स को कम कर रही है, डेटर डेज को इंप्रूव कर रही है और यहाँ पर जो प्रमोटर होल्डिंग है, अगर मैं प्रमोटर होल्डिंग की अगर मैं बात करूँ यहाँ पर तो प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग को लास्ट क्वार्टर के अंदर में अगर आप देखेंगे यहाँ पर लास्ट क्वार्टर के अंदर में कंपनी ने यहाँ पर उसको बढ़ाया है। तो ये वाली जो होल्डिंग है ना 31.61, तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जनता ने बेचा है और प्रमोटर्स ने बाय किया। अब तो यहाँ पर प्रमोटर्स बाय करने का मतलब क्या है कि शेयर शायद नीचे आने का नाम ना ले, शेयर ऊपर ही जाने का ज़्यादा नाम ले। जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, 28 तारीख को मीटिंग थी वैशाली फार्मा के अंदर में, वन इस टू फाइव का स्टॉक स्प्लिट और वन इस टू वन का बोनस इशू ऐलान किया गया है। मतलब अगर आपके पास में एक शेयर है तो आपके पास में 10 शेयर उसके हो जाएंगे। क्या आप इसको शॉर्ट टर्म के लिए बाय कर सकते हैं? शॉर्ट टर्म के लिए आप बिल्कुल बाय कर सकते हैं। 204 प्लस पर जो है ये जाते ही ये थोड़ा सा ब्लास्टर करेगा, हालांकि इसके अंदर अपर सर्किट आ जाएंगे जैसे रिकॉर्ड डेट का ऐलान होगा। रिकॉर्ड डेट का जो है फिलहाल ऐलान नहीं हुआ, तो अभी फ़िलहाल आपको वन इस टू टेन का जो है एक स्टॉक स्प्लिट और बोनस इशू इंक्लूडिंग देखने को फिलहाल मिल रहा है। और कंपनी के बारे में अगर थोड़ी सी चर्चा करें तो कंपनी पुरानी है, 1989 की कंपनी है, फार्मास्यूटिकल कंपनी आपको देखने को फिलहाल मिल रही है। 1500 प्लस प्रोडक्ट बनाती है, 250 से प्लस ब्रांड्स है, API formula, surgical, herbal, veterinary, सारी तरह की चीज़ें जो इसके अंदर देखने को फिलहाल मिल जाती है। डोमेस्टिक कंपनी जो है वो और एक्सपोर्ट जो है वो कंपनी दोनों करती है। उसके अलावा यहाँ पर कंपनी में एपीआई, फॉर्मुलेशंस एंड अदर चीज़ें जो है देखने को मिल जाती है। इंटरनेशनल मार्केट को अगर मैं करूँ तो Russia, Congo, Myanmar, Tajikistan, Bangladesh, Kazakhstan, है ना, इन सब के अंदर में होता है। रेवेन्यू ब्रेकअप की बात करें तो प्रोडक्ट बेचकर 89% कमाती है, ऑपरेशन रेवेन्यू से 8% और अदर इनकम जो है 3% की देखने को फिलहाल मिल जाती है। एक्सपोर्ट से जो 26%, डोमेस्टिक से 74% कंपनी का रेवेन्यू जनरेट होता है। और यहाँ पर अगर हम देखें शेयर कैपिटल जो है कंपनी ने इंक्रीज़ की है, जो कि कंपनी के फेवर में जाता है। उसके अलावा मार्केटिंग ऑपरेशंस वगैरह जो है वो भी कंपनी के उसमें जाते हैं। उसके अलावा ऑर्डर बुक की अगर मैं बात करूं तो 73.85 मिलियन यूएसडी का जो है ओवरसीज़, जो कि आउट ऑफ इंडिया से जो है एंटीबायोटिक फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स के लिए जो उसको ऑर्डर मिला हुआ है 28 फरवरी 2023 तक। तो यहाँ पर कंपनी की ऑर्डर बुक भी काफ़ी मजबूत है। प्रमोटर्स ने वापस से हिस्सा लेना स्टार्ट कर दिया तो इस शेयर को आप जो है फोकस करके रखना फॉर शॉर्ट टर्म के लिए। इसका नाम है वैशाली फार्मा। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। उसके अलावा वीकेंड आ गया है तो मैं इसी तरीके से मल्टीपल शेयर लेकर आऊँगा क्योंकि आपके मल्टीपल क्वेश्चन है। इसलिए मैं किसी एक पर्टिकुलर शेयर पर एक वीडियो में फोकस नहीं कर रहा हूँ। मैं सारे शेयर्स की न्यूज़ जो है वो एक साथ लेकर आने की कोशिश कर रहा हूँ। I hope तो आप थोड़ा थोड़ा रोक रोक कर भी अगर आप इसको देखेंगे वीडियो को तो भी आपको उससे काफ़ी चीज़ नॉलेज मिलेगी। सी you soon.